नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel stock experts में। और आज के इस वीडियो में दोस्तों हम बहुत ही खास चीज़, खास टॉपिक पर बात करने वाले हैं। लगभग ये टॉपिक दोस्तों आप में से काफ़ी लोग ज़्यादा पसंद करेंगे और जैसे कि दोस्तों आपने टाइटल में ही पढ़ लिया होगा, लगभग लगभग ये दोस्तों पच्चीस हज़ार के आसपास आप एक अपना अच्छा Portfolio कैसे बना सकते हैं। और अभी के हिसाब से दोस्तों जो कि बजट से पहले है, एक दो दिन पहले दोस्तों ये आप अगर ये शेयर्स पर ध्यान देंगे तो आपको कितना अच्छा रिटर्न मिल सकता है, ये सारी चीज़ें आज के ये वीडियो में हम बात करने वाले हैं। इसी के साथ साथ दोस्तों आज का ये वीडियो लगभग हमारा यूट्यूब पे पाँच सौवां वीडियो होगा। सो इसके लिए दोस्तों मैं आप सभी को बधाई भी देना चाहूँगा कि अभी तक आपने हमारा साथ दिया, इसके लिए बहुत बहुत थैंक यू. और आइए स्टार्ट करते हैं ये अमेजिंग वीडियो के साथ पच्चीस हज़ार का Portfolio, जिसमें आप अपने पच्चीस हज़ार में दोस्तों कौन-कौन से स्टॉक शामिल करेंगे और क्या-क्या स्ट्रैटेजीज होंगी दोस्तों जिस पर आपको रिटर्न जो मिलेगा वो थर्टी परसेंट तक मिल सकता है, उससे ऊपर भी आप दोस्तों एक्सपेक्ट कर सकते हैं, लेकिन मिनिमम आपको थर्टी परसेंट तो रिटर्न मिलेगा ही। लेकिन उससे पहले दोस्तों ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से एक विनती करना चाहूँगा, अगर आप यूट्यूब चैनल पर हमारे नए हो तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ ही साथ यहाँ पे ये दोस्तों डिस्क्लेमर लेते जाइए कि यहाँ पे दोस्तों ये कोई फाइनेंशियल एडवाइस वे में है नहीं, इस पर जो भी दोस्तों हम शेयर्स रिकमेंड करेंगे ये टोटली हमारे रिसर्च बेसिस पर है और यहाँ पे ये डायरेक्ट रिकमेंडेशन नहीं है कि आप बाय करें ये शेयर को। इस पर आप रिसर्च ज़रूर करें और उसके बाद ही दोस्तों आप कोई फैसला लें इन्वेस्टमेंट करने के लिए। आइए स्टार्ट करते हैं ये अमेजिंग वीडियो पच्चीस हज़ार का Portfolio, जिसमें दोस्तों आप अपने अच्छे बेहतरीन शेयर्स पिक कर सकते हैं बजट से पहले। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले अगर मैं आपको बताऊँ तो मेनली पच्चीस हज़ार में हम पूरे मिडिल क्लास को कवर कर लेते हैं। मेनली अगर हम देखें दोस्तों तो पच्चीस हज़ार में सालाना अगर हम देखें तो एक मिडिल क्लास फैमिली अफोर्ड कर सकती है stock market में इन्वेस्ट करने के लिए। और लगभग लगभग अगर आप दोस्तों इस Portfolio से जो रिटर्न चाहते हैं वो तीस परसेंट के आसपास आपको रिटर्न मिल जाएगा, जो कि एक म्यूचुअल फंड, साथ ही साथ दोस्तों डेब्ट फंड, साथ ही साथ अगर हम देखें एफडी, साथ ही साथ दोस्तों जो बैंक इंटरेस्ट जो आपको देता है उससे कई ज़्यादा है और काफ़ी अच्छा है। सो मेनली यहाँ पर दोस्तों हम बात करेंगे कुछ ऐसे शेयर्स के बारे में जो अभी के लिए काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं और जो दोस्तों इनका फ्यूचर है वो भी हमें ब्राइट देखने मिल रहा है। और इसी के हिसाब से दोस्तों हमने टोटली ये जो आपका पच्चीस हज़ार रुपया है इसे डिवाइड भी किया है। लगभग लगभग अगर आप दोस्तों इस Portfolio में आप देखेंगे तो मिनिमम से मिनिमम दोस्तों हमने 30 टू 40, 40 टू 45 परसेंट लगभग लगभग आईटी सेक्टर में इन्वेस्ट करने के लिए सोचा है। और आईटी सेक्टर दोस्तों अगर आप देखेंगे तो अभी के लिए एक काफ़ी ग्रोइंग इंडस्ट्री है, काफ़ी ग्रोइंग सेक्टर है। यहाँ पर दोस्तों आईटी की डिमांड बढ़ती जा रही है और आने वाला दोस्तों अगर आप फ्यूचर भी देखते हैं, आज से अगर एक साल बाद की भी बात करते हैं दोस्तों तो आईटी का अभी भी काफ़ी कुछ आना बाकी है। सो इसीलिए दोस्तों मिनिमम टू मिनिमम 40 टू 45 परसेंट हमने अपना जो हिस्सा है पच्चीस हज़ार रुपये का, इसे डायरेक्टली आईटी सेक्टर पर निर्भर किया है, इसमें इन्वेस्ट करने के लिए सोचा है। साथ ही साथ दोस्तों बाकी का जो 30 से 40 प्रतिशत हिस्सा है उसे हमने सेफ स्टॉक्स में इन्वेस्ट करने की कोशिश की है, जो कि दोस्तों अगर आप देखेंगे तो मिड कैप से भी आते हैं और लार्ज कैप से भी आते हैं। मेनली स्मॉल कैप पर दोस्तों हमने सिर्फ यहाँ पे 10 टू 15 परसेंट का फोकस किया है, जो कि वो भी दोस्तों काफ़ी कम है, लेकिन अगर स्मॉल कैप परफॉर्म कर जाएगा तो आपको एक्स्ट्रा रिटर्न तो मिलेगा ही। बाकी यहाँ पे जो दोस्तों लार्ज और स्मॉल कैप का ये कॉम्बिनेशन जो हमने बनाया है, इस पर लगभग लगभग अगर हम देखें तो 30 प्रतिशत तक आपको रिटर्न मिल ही सकता है। सो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे दोस्तों जो हमने बात की है वो लगभग लगभग आपके सबसे पहले अगर हम देखें पच्चीस हज़ार रुपये में से सात हज़ार रुपये जो है वो हम ये तीन शेयर पर खर्च करना चाहेंगे। यहाँ पर ये वीडियो दोस्तों मैं कुछ इस कदर बना रहा हूँ कि जैसे दोस्तों अगर मेरे पास पच्चीस हज़ार रुपये होते तो मैं कौन-कौन से शेयर में इन्वेस्ट करने की कोशिश करता, कौन-कौन से दोस्तों सेक्टर्स होते हैं जिसमें मैं ज़्यादा ध्यान देता हूँ, उस हिसाब से दोस्तों मैं आपसे बात कर रहा हूँ। सो आप डायरेक्टली इस पर आप अपने रिलेट करते जा सकते हैं और आप अपने हिसाब से भी दोस्तों यहाँ पर अपने शेयर अपने हिसाब से भी रख सकते हैं। सो यहाँ पर दोस्तों अगर सबसे पहले मैं बताऊँ तो अगर मेरे पास पच्चीस हज़ार रुपये अभी के लिए होते तो आने वाले दिनों में दोस्तों सबसे पहले मैं सात हज़ार रुपये दोस्तों इन तीन शेयरों में से एक किसी एक शेयर में लेने की कोशिश करता, जो कि दोस्तों लगभग अगर आप देखेंगे तो हमारे तीन आईटी जायंट्स हैं, विप्रो, टीसीएस और इन्फोसिस। दोस्तों अभी के लिए सबसे पहले अगर हम विप्रो की बात करें तो अगर हम विप्रो को रखते तो विप्रो की जो करंट प्राइस चल रही है वो पाँच सौ बावन रुपये है, यानी कि लगभग साढ़े पाँच सौ रुपये के करीब। और इसको दोस्तों अगर आप देखेंगे विप्रो एक काफ़ी अच्छी खासी आईटी जायंट है, इसका दोस्तों पूरे वर्ल्ड लेवल पर नाम है, world over all over world में दोस्तों यहाँ पर अगर हम देखें तो ये काम करती है, काफ़ी बड़ा एम्प्लॉयर भी है हमारे देश का। साथ ही साथ दोस्तों अगर आप इसके फंडामेंटल्स भी देखेंगे, साथ ही साथ दोस्तों अगर मैं आपको बताऊं तो इनका जो बुक वैल्यू है, जो इनका क्वार्टरली रिजल्ट्स है, प्रमोटर होल्डिंग है, सभी चीज़ें एक हिसाब से हमें बेस्ट देखने मिलती है विप्रो में। चाहे अगर हम टीसीएस की बात करें दोस्तों तो टीसीएस को डायरेक्टली टाटा ग्रुप ओन करते हैं और टाटा ग्रुप दोस्तों टीसीएस में अगर आप देखेंगे तो टाटा ग्रुप का टीसीएस सबसे बड़ा जैम है, गोल्डन जैम है, डायमंड जैम है अगर हम एक हिसाब से बात करें।
मेनली टाटा ग्रुप का दोस्तों जो रेवेन्यू आता है उसका एक बड़ा हिस्सा टीसीएस से आता है। हज़ारों करोड़ में दोस्तों इनका प्रॉफिट डील होता है और इसीलिए दोस्तों हमने ये दो शेयर, ये तीन शेयर, इन्फोसिस भी दोस्तों यहाँ पर मैं आपसे बात करना चाहूँगा इन्फोसिस के बारे में। इन्फोसिस भी दोस्तों पूरे वर्ल्ड लेवल में अगर आप देखेंगे तो इसका भी काफ़ी ज़्यादा नाम है। लगभग लगभग वर्ल्ड लेवल में दोस्तों दूसरे या तीसरे नंबर पर ये लाई करती है। पूरे वर्ल्ड लेवल में आईटी बेस्ट कंपनीज़ में दोस्तों इनका नाम आता है। और ये दोस्तों हमारे तीन ऐसे शेयर्स हैं जो पूरे देश में पूरे वर्ल्ड लेवल पर नाम कर रहे हैं हमारा। सो इन्फोसिस, टीसीएस या विप्रो, इनका फ्यूचर दोस्तों हमें अभी के भी प्राइस के हिसाब से काफ़ी ब्राइट देखने मिलता है। और अगर दोस्तों मेरे पास अगर अभी के लिए पच्चीस हज़ार रुपये होते तो इसमें से सात हज़ार रुपये दोस्तों मैं इन तीनों में से किसी एक शेयर में इन्वेस्ट करता। तीनों में नहीं दोस्तों, किसी एक शेयर में अगर आप जाएंगे, अगर आप टीसीएस के लिए जा रहे हैं तो आप दो शेयर ले सकते हैं। विप्रो के लिए जा रहे हैं दोस्तों तो लगभग लगभग अगर आप देखेंगे यहाँ पे बारह शेयर आपके पास आ जाएंगे। और इन्फोसिस के लिए जाएंगे दोस्तों तो यहाँ पर आपको पाँच से छः शेयर मिल जाएंगे। सो मेनली अगर आपका टारगेट रहना चाहिए आईटी सेक्टर में इन तीनों में से किसी एक शेयर में लगभग लगभग सिर्फ सात हज़ार से कम भी और सात हज़ार से थोड़ा सा ज़्यादा सात हज़ार रुपये का दोस्तों अलॉटमेंट अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आप बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। इन्फोसिस, टीसीएस या विप्रो तीनों का दोस्तों क्वार्टरली रिजल्ट लाजवाब है। तीनों का नाम दोस्तों पूरे वर्ल्ड लेवल पर है, ये मैं आपको फिर से बताना चाहूँगा। सो इसीलिए यहाँ पर हमारा यही फोकस था कि आईटी सेक्टर में हमारा ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट हो और इसीलिए 40 टू 45% दोस्तों तो बनता ही है। बाकी अगर हम आ जाए दूसरे शेयर के लिए तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे दोस्तों, अगर हमने अभी सात हज़ार रुपये स्पेंड कर दिया पच्चीस हज़ार रुपये में से, तो लगभग लगभग अभी भी हमारे पास अट्ठारह हज़ार रुपये की राशि बची हुई है। बाकी दोस्तों अगर यहाँ पे अगर मैं आपको दूसरे शेयर की बात करूँ तो सबसे पहले इस शेयर को दोस्तों मैं इन्वेस्ट करने की ज़रूर कोशिश करूँगा और इसे अपने फील्ड में दोस्तों अपने जो portfolio है उसमें सिर्फ एक शेयर रखूँगा जिसका नाम दोस्तों सीडीएसएल है, यानी कि central depository service India limited. दोस्तों सीडीएसएल का दोस्तों आपने नाम तो बिल्कुल ही सुना होगा, आपके जो शेयर्स है वो इन्हीं के पास तो दोस्तों रहते ही हैं। सो सीडीएसएल एक हिसाब से काफ़ी बेस्ट शेयर है, काफ़ी सेफ शेयर है। इसी के साथ साथ दोस्तों एक और जो शेयर मैं रखना चाहूँगा एक क्वांटिटी में, वो होगा बीएसई, यानी कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का दोस्तों खुद का शेयर, जो कि अभी के लिए दो हज़ार रुपये के आसपास चल रहा है।
सो मेनली यहाँ पर देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पे हमारा लगभग लगभग साढ़े तीन हज़ार रुपये के करीब पैसा खर्च हो रहा है, जिसमें हमें दोस्तों टॉप लेवल के दो मिड कैप स्टॉक्स मिल रहे हैं जो कि काफ़ी सेफ़ माने जा सकते हैं। बीएसई दोस्तों आप खुद ही सोच सकते हैं, जब तक बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज चलेगा तब तक बीएसई का शेयर भी रहेगा। प्रॉफिटेबल में दोस्तों तो आप इनके प्रॉफिटेबल को समझ ही सकते हैं, जो भी आपका दोस्तों यहाँ पे चार्जेस कटता है डायरेक्टली बीएसई के थ्रू, तो वहाँ पे भी दोस्तों इनको डायरेक्टली प्रॉफिट होता है और ये प्रॉफिटेबल बिजनेस में है दोस्तों। यहाँ पर अगर हम बात करें बीएसई की, C D C D S L भी दोस्तों सेम है, इनके ऊपर भी दोस्तों अगर आप देखेंगे तो जितने भी आपके शेयर हैं ये डायरेक्टली खुद ही ऑन करते हैं, डीमैट्स जितने अकाउंट होते हैं सारा इन्हें ही ओपन करना रहता है। सो एक हिसाब से दोस्तों ये दो शेयर हमें अभी के लिए काफ़ी सेफ शेयर दिख रहे हैं और इसीलिए लगभग लगभग दोस्तों यहाँ पर एक एक क्वांटिटी में दोनों को मैं ऐड करने की कोशिश करूँगा, जो कि साढ़े तीन हज़ार रुपये के दोस्तों आसपास ये हमारा पैसा खर्च करेगा, लेकिन लगभग लगभग काफ़ी सेफ हमें शेयर दे देगा। और एक साल बाद अगर हम इनकी दोस्तों बात करें तो रिटर्न भी हमें काफ़ी अच्छा मिलेगा। अभी के लिए अगर हम देखें तो इनका पिछले साल का रिटर्न ही आप देख सकते हैं, इसका 206% है सी डी एस एल का, और बी एस सी का दोस्तों लगभग लगभग 228% यानी कि दो दो सौ परसेंट दोस्तों दोनों शेयर भागे हुए हैं। सो यहाँ पर अगर हम इनसे 30% की एक्सपेक्ट कर लें तो 30% ग्रोथ तो दोस्तों ये दे ही सकते हैं, काफ़ी अच्छे शेयर माने जा रहे हैं। सो, अभी तक दोस्तों अगर आप देखेंगे तो 7000 हमने आईटी सेक्टर के तीन बेस्ट स्टॉक में से किसी एक में किया। ये आप पे डिपेंड करता है कि आप किस में करेंगे। मेनली अभी के लिए दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको तीन चॉइसेस दी हैं, टीसीएस, विप्रो, इन्फोसिस। तीनों काफ़ी सेफ शेयर हैं आईटी में दोस्तों, काफ़ी बड़े नाम हैं इनके और काफ़ी अच्छा दोस्तों इनका रेवेन्यू भी है। साथ ही साथ अगर हम दूसरे सेक्टर की बात करें तो सीडीएसएल और दो हज़ार रुपये दोस्तों हम बीएसई पे लगाएंगे तो साढ़े तीन हज़ार हमारा यहाँ पर खर्च होगा, यानी कि साढ़े दस हज़ार में अभी तक आप देखेंगे तो आपका काफ़ी तरीके से सेफ Portfolio बन चुका है। लगभग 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 दोस्तों अगर अभी के लिए देखें तो ये आप तो आपके पास विप्रो होगा दस बारह क्वांटिटी में, सी डी एस एल एक क्वांटिटी में होगा, बी एस सी एक क्वांटिटी में होगा। साढ़े दस हज़ार के करीब आपने अभी तक खर्च कर दिया है। या आप टी सी एस दो क्वांटिटी में लेंगे या इन्फोसिस दोस्तों पाँच या छः क्वांटिटी में लेंगे, नॉर्मली ये होगा। उसके बाद अब हम आएंगे दोस्तों एक और बेस्ट सेफ स्टॉक पर, जो कि दोस्तों यहाँ पर गवर्नमेंट से लाया करता है। गवर्नमेंट या गवर्नमेंट का दोस्तों ये पीएसयू स्टॉक्स है और पीएसयू स्टॉक में अगर हम बात करें अभी के लिए सो यातायात के लिए दोस्तों ये एक बेस्ट ज़रिया है। आईआरसीटीसी की बात कर रहे हैं हम दोस्तों, Indian Railway Catering and Tourism Corporation Limited पूरा इसका नाम है। और आईआरसीटीसी अभी के लिए दोस्तों अगर हम देखें तो एक मोनोपोली बिजनेस में लाय करता है और आने वाले एक साल के लिए अगर हम देखें तो अभी के लिए फ़िलहाल गवर्नमेंट इस पर कोई फैसला करने वाली है नहीं कि इसे प्राइवेट किया जाएगा कि नहीं किया जाएगा।
सो इसी के लिए दोस्तों अगर हम देखें तो इंडियन केटरिंग में इसका एक मोनोपोली बिजनेस है, जिसके वजह से इसको प्रॉफिटेबल तो दोस्तों ये साबित होता है। और इसीलिए इस पर भी और इसीलिए दोस्तों इस पर भी हम लगभग लगभग अगर आप देखेंगे तो आईआरसीटीसी के हम पाँच शेयर लेना चाहेंगे अभी के लिए। लगभग लगभग आठ सौ पैंतालीस रुपये इसकी भाव चल रही है। तो साढ़े आठ सौ के हिसाब से दोस्तों अगर हम देखें, साढ़े आठ सौ के नीचे आप इसमें कोई भी दोस्तों वैल्यू पर आप इसे ले सकते हैं। साढ़े आठ सौ के हिसाब से लगभग पाँच शेयर आप लेंगे, जो कि साढ़े चार हज़ार रुपये के आसपास होगा। और साढ़े चार हज़ार में दोस्तों आईआरसीटीसी काफ़ी सेफ स्टॉक पीएसयू स्टॉक है। साथ ही साथ अगर हम देखें तो बुक वैल्यू भी कंपनी की काफ़ी अच्छी हमें देखने को मिलती है, अट्रैक्टिव मोनोपोली बिजनेस देखने को मिलता है, क्वार्टरली रिजल्ट्स अच्छे देखने मिलते हैं। साथ ही साथ दोस्तों ये एक यूटिलिटी क्रिएट करता है लोगों के लिए। अगर हम देखें दोस्तों तो यातायात के लिए आईआरसीटीसी का बहुत बड़ा नाम है। इंडियन रेलवे दोस्तों हमारे पूरे देश में फैला हुआ है, काफ़ी बड़ा रेलवे नेटवर्क है। और आईआरसीटीसी का दोस्तों अगर मैं आपको मेन काम बताऊं तो इनका दोस्तों ये जो आप ऑनलाइन टिकट्स बुक करते हैं, जो कि डायरेक्टली दोस्तों आप कहीं से भी बुक करेंगे वो थ्रू आईआरसीटीसी ही होके जाता है। सो वहाँ पे आईआरसीटीसी का रोल आता है। नंबर टू दोस्तों केटरिंग सर्विसेज में भी इनका हाथ है। और अभी हाल ही के दिनों में अगर आप देखेंगे तो ट्रेन्स में बाहर के खाने भी अलाउड किए नहीं जा रहे हैं। बाहर के खाने इन अ सेंस ऑफ दोस्तों बाहर होटल या रेस्टोरेंट से आप कुछ ऑर्डर नहीं कर सकते हैं, आपको आईआरसीटीसी के केटरिंग के थ्रू ही ऑफ़र करना पड़ेगा। साथ ही साथ दोस्तों इनका जो तीसरा बिजनेस है वो टूरिज़्म से है। टूरिज़्म के लिए भी दोस्तों ये काफ़ी अफोर्डेबल प्राइसिंग में अफोर्ड करते हैं, लेकिन मेन बिजनेस दोस्तों जो है इनका वो टिकटिंग से ही है। सो टिकटिंग से दोस्तों इनका जो रेवेन्यू आता है वो हमें काफ़ी अच्छा लगा। और इसीलिए दोस्तों अगर मेरे पास अभी के लिए पैसा हो पच्चीस हज़ार रुपये तो लगभग लगभग पाँच शेयर मैं इसके दोस्तों लेना चाहूँगा, जो कि लगभग साढ़े चार हज़ार रुपये के करीब होगा। सो अभी के लिए अगर आप देखेंगे तो हमारा Portfolio लगभग लगभग पंद्रह हज़ार रुपये के करीब हो चुका है। और पंद्रह हज़ार में एज अ मिडिल क्लास दोस्तों हमारे पास काफ़ी अच्छे अच्छे सेफ स्टॉक्स आ चुके हैं, जो कि आगे पिछले एक साल में, अगले एक साल में माफ़ कीजिएगा, एक अच्छा रिटर्न हमें ऑफ़र कर सकते हैं। मेनली अगर हम आईआरसीटीसी का भी एक साल का रिटर्न देख लें दोस्तों तो लगभग 190 परसेंट के आसपास है। और आप दोस्तों खुद ही इसके गवाह होंगे, अगर आपने हमारा पहले भी वीडियो देखा होगा जब आईआरसीटीसी काफ़ी तेज़ी से भाग रहा था, लगभग 1500 से साढ़े चार हज़ार रुपये की दोस्तों इसकी जो रैली थी वो काफ़ी दूर तक गई थी। लगभग अगर हम देखें तो पाँच हज़ार, साढ़े पाँच, छः हज़ार ये टच करने वाला था। सो इसीलिए दोस्तों ये हमने शेयर रखा है। बाकी अगर हम आ जाते हैं हमारे नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर, जिसका दोस्तों हम एक ही शेयर लेना चाहेंगे। ये दोनों दोस्तों अगर हम देखें तो फ़िलहाल के लिए ये दोनों अगर हम देखें दोस्तों एक दोस्तों अगर हम नॉर्मली अगर हम देखें दोस्तों तो एक स्पेस इंडस्ट्री से है, डिफेंस एंड स्पेस, जिसका नाम दोस्तों एम टी ए आर टेक्नोलॉजीज़ है। अभी हाल ही में दोस्तों इसका आईपीओ निकला था। और दूसरे शेयर की दोस्तों अगर हम बात करें तो ये शेयर है पिडिलाइट। पिडिलाइट भी दोस्तों अपना अगर हम देखें तो एक मोनोपोली बिजनेस में है और ये अच्छे खासे दोस्तों फेविकॉल आपने नाम सुना होगा, फेविकॉल दोस्तों पिडिलाइट का ही ब्रांड है और मेनली गम के लिए दोस्तों हम पिडिलाइट का ही फेविकॉल यूज़ करते हैं। सो इसीलिए ये दोनों शेयर को दोस्तों हमने हमारे लिस्ट में रखा है। एक है एम टी ए आर टेक्नोलॉजीज़ जो कि अभी के लिए दोस्तों अगर आप देखेंगे तो इक्कीस सौ रुपये के आसपास है और पिडिलाइट की अगर हम बात करें दोस्तों तो लगभग चौबीस सौ से पच्चीस सौ के आसपास है। यानी कि दोस्तों अगर हम देखें दो हज़ार और पच्चीस सौ लगभग लगभग हमारा दोस्तों अगर हम देखें तो साढ़े चार हज़ार रुपये के करीब यहाँ पे पैसा खर्च हो रहा है। लेकिन इसमें हम काफ़ी अच्छे बिजनेस में एंटर कर रहे हैं। पहला तो दोस्तों डिफेंस के लिए है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। अगर हम देखें दोस्तों M T A R technologies directly हमारे इसरो के लिए काम करता है और इसरो के और इसरो यानी कि दोस्तों इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन जो हमारी स्पेस एजेंसी है उसके लिए ये काफ़ी तर दोस्तों काफ़ी प्रोडक्ट्स बनाते हैं और इसीलिए दोस्तों इनका अगर आप रिज़ल्ट भी देखेंगे क्वार्टरली वो भी काफ़ी प्रॉफिटेबल रहता है। साथ ही साथ अगर हम दूसरे शेयर की बात करें जो कि पिडिलाइट है, पिडिलाइट का दोस्तों यहाँ पर मैंने पहले ही आपको बता दिया कि फेविकॉल ब्रांड इसका इतना फेमस है कि आपको दोस्तों अभी तक इसका जो गम है, जो इसका दोस्तों एक्चुअल प्रोडक्ट है उस पर हम नहीं जा सकते, जिसका नाम दोस्तों एडेसिव होता है और एडेसिव समथिंग एडेसिव होता है। यहाँ पर हमें नहीं पता किस हिसाब का एडेसिव, लेकिन अगर आप देखेंगे Pidilite limited is an Indian adhesive manufacturing company, यानी कि एक हिसाब से गम बनाने वाली कंपनी है। फर्नीचर इंडस्ट्री में दोस्तों इसका भी काफ़ी ज़्यादा नाम है। सो यहाँ पर इसके इन दोनों के दोस्तों हम एक एक शेयर लेना चाहेंगे। अभी तक का दोस्तों अगर यहाँ पे मैं आपको समरी बताऊँ तो आईटी सेक्टर में लगभग लगभग हमने सात हज़ार रुपये इन्वेस्ट किया है और उसके बाद सीडीएसएल और बीएसई के दोस्तों हमने एक एक शेयर लिए जो कि दोनों मिला के दोस्तों हमें लगभग साढ़े चार हज़ार के करीब पड़े और लगभग लगभग दोस्तों माफ़ कीजिएगा साढ़े तीन हज़ार के करीब पड़े करीब पड़े। तो इसके बाद लगभग साढ़े दस हज़ार रुपये हमने खर्च किए और उसके बाद आईआरसीटीसी के हमने पाँच शेयर लिए जो कि दोस्तों साढ़े चार हज़ार रुपये का था। सो ये पंद्रह हज़ार रुपये पे पहुंचा और एमटीआर का दोस्तों एक शेयर और पिडिलाइट का दोस्तों एक शेयर। सो ये भी दोस्तों अगर हम देखें तो साढ़े चार हज़ार रुपये के करीब हो रहा है और ये दोस्तों हमारा अभी portfolio साढ़े उन्नीस हज़ार रुपये का ला रहा है, यानी कि उन्नीस हज़ार पाँच सौ रुपये में दोस्तों लगभग लगभग आप अभी तक काफ़ी सेफ portfolio में एंटर कर रहे हैं। लार्ज कैप और मिड कैप पे हमने काफ़ी ध्यान दिया है और अब इसके बाद दोस्तों जो हम शेयर लाएंगे वो अभी के लिए एक स्मॉल कैप शेयर है, लेकिन ये आने वाले दिनों में दोस्तों काफ़ी अच्छा रिटर्न प्रोवाइड कर सकता है।
ये दोस्तों हमारा एक बेस्ट शेयर है जिस पर हम बेट करने वाले हैं। काफ़ी कम अमाउंट से बेट करेंगे, लेकिन आगे आने वाले दिनों में दोस्तों ये काफ़ी अच्छा रिटर्न हमें दे सकता है। सो, अभी के लिए दोस्तों अगर मैं आपको बताऊं तो दूसरा जो शेयर होगा वो होगा एशियन पेंट्स करके। एशियन पेंट्स दोस्तों आपने नाम सुना ही होगा, ये भी एक और मोनोपोली बिजनेस में है। मोनोपोली तो नहीं कह सकते हैं दोस्तों, लेकिन पेंट बिजनेस में एशियन पेंट का काफ़ी ज़्यादा नाम है। पूरे ग्लोबल लेवल में देखें दोस्तों तो टॉप टेन में एशियन पेंट्स का नाम आता है। ये भी काफ़ी बड़ी बात है इंडियन कंपनी के लिए। इसका भी दोस्तों हम लगभग एक शेयर रखेंगे। इसी के साथ साथ अगर हम बात करें दूसरे शेयर की तो वो दोस्तों होगा टाटा पावर। टाटा पावर यानी कि पावर सेक्टर से दोस्तों ये शेयर होगा और टाटा पावर में दोस्तों लगभग लगभग हम लगभग लगभग हम दोस्तों यहाँ पे 10 शेयर बाय करने की कोशिश करेंगे। माफ़ कीजिएगा 10 नहीं तो 6-7 दोस्तों तो बाय ज़रूर करेंगे, ताकि हमारे पास लगभग लगभग एंड में एक हज़ार रुपये के आसपास हमारा पैसा बचा हुआ रहे। सो अभी तक हमने अगर देखें दोस्तों तो साढ़े उन्नीस हज़ार रुपये खर्च किए थे। उसके बाद अगर हम तीन हज़ार इस पर खर्च करेंगे तो लगभग लगभग दोस्तों साढ़े बाईस हज़ार रुपये के करीब हमारा अमाउंट पहुँचेगा। और उसके बाद अगर हम टाटा पावर में दोस्तों इन्वेस्ट करते हैं जो कि ढाई सौ रुपये के हिसाब से अभी के लिए चल रहा है, सो यहाँ पर दोस्तों हम इसमें ढाई सौ के हिसाब से दोस्तों लगभग आठ शेयर ले लेते हैं, ज़्यादा नहीं आठ शेयर लेंगे, यानी कि दोस्तों लगभग दो हज़ार रुपये हम खर्च करेंगे। सो ये हमारा टोटल लेके आ जाएगा लगभग लगभग अगर हम देखें दोस्तों तो साढ़े तेईस से साढ़े चौबीस हज़ार रुपये के आसपास लेके आएगा हमारा टोटल। टाटा पावर भी दोस्तों अगर आप देखेंगे तो आने वाले दिनों में इसका भी काफ़ी नाम हो रहा है, इलेक्ट्रिक पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है और अभी आने वाले दिनों में दोस्तों ये रिन्यूएबल एनर्जी पर भी काम कर रहे हैं। सो इसीलिए हमने इसे अपने portfolio में रखा है। और एक लास्ट जिस पे हम बेट करने वाले हैं वो दोस्तों है 3i Infotech share, जिसकी प्राइस अभी के लिए दोस्तों अस्सी रुपये के आसपास चल रही है। और इसके दोस्तों लगभग सिर्फ हम 10 शेयर लेंगे, ज़्यादा शेयर नहीं लेना है हमें। इस पर दोस्तों हमें कम बेट करना है, लेकिन अगर ये रिटर्न देगा तो काफ़ी अच्छा दे सकता है। सो इसका दोस्तों हम सिर्फ 10 शेयर लेकर रखेंगे 3i Infotech का, जो कि ये भी एक आईटी सॉफ्टवेयर में दोस्तों आईटी सॉफ्टवेयर्स में डील करती है और ये भी दोस्तों काफ़ी अच्छी खासी कंपनी है। अभी के लिए अगर हम देखें तो इसका कैपिटल रिडक्शन किया गया था, जिसके वजह से दोस्तों ये शेयर काफ़ी नीचे गया था, लगभग आठ रुपये के आसपास कैपिटल रिडक्शन के वजह से। उसके बाद वापस बढ़ना स्टार्ट हुआ, सौ रुपये तक गया और फिर उसके बाद दोस्तों अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर हमें नॉर्मल सी अप्स डाउन्स यहाँ पे हमें देखने मिल रहे हैं, जो कि नॉर्मल फ्लक्चुएशन हमें शेयर मार्केट में देखने मिलते हैं।
सो, इस पर दोस्तों हम इसके 10 शेयर ही लेंगे, ज़्यादा शेयर हमें नहीं लेना है। आप इस पर ज़रूर ध्यान दें दोस्तों, रिस्क की बात हो सकती है। सो 3i Infotech पर दोस्तों यहाँ पर मैं सिर्फ 10 शेयर लेना चाहूँगा। बाकी उसके बाद अगर आप देखेंगे तो टाटा पावर के लगभग 8 शेयर लेंगे, एशियन पेंट का एक, पिडलाइट का एक दोस्तों, एम टी ए आर दोस्तों एक शेयर लेंगे, I R C T C के 5, बी एस सी का एक शेयर लेना है, सी डी एस एल का एक लेंगे, इन्फोसिस, विप्रो या टी सी एस, इनमें से दोस्तों तीनों में से किसी एक में हमें लगभग सात हज़ार रुपये इन्वेस्ट करेंगे। सो टोटल इन टोटल अगर आप देखेंगे लगभग पच्चीस हज़ार या पच्चीस हज़ार से दोस्तों छब्बीस हज़ार रुपये जाएगा, लेकिन ये एक साल के लिए काफ़ी अच्छा portfolio बन जाएगा जो कि तीस परसेंट तक रिटर्न दे सकता है एज़ पर आर रिसर्च. लेकिन ये दोस्तों सिर्फ रिसर्च बेसिस पर मैं बोल रहा हूँ, यहाँ पर फिर से मैं आपको कहना चाहूँगा आप इस रिसर्च बेसिस पर डायरेक्टली stock market में इन्वेस्ट ना करें। ये कोई भी फाइनेंशियल एडवाइस वे में आपको रिकमेंडेशन नहीं है कि आप डायरेक्टली जाकर जो भी हमने आपको शेयर्स बोले हैं आपको डायरेक्टली उसमें इन्वेस्ट कर देना है। आपको अपने हिसाब से रिसर्च करनी है। इन शेयर पर आप दोस्तों ज़रूर रिसर्च करें और उसके बाद फैसला लें कि आपको क्या इसमें इन्वेस्ट करना है, नहीं करना है। लेकिन अभी के हिसाब से दोस्तों जो हमने रिसर्च की है और अभी के लिए अगर मेरे पास पैसे होंगे सो पच्चीस हज़ार के हिसाब से दोस्तों कुछ इस हिसाब से मैं अपना portfolio बनाना चाहूँगा, जिसमें लगभग दोस्तों 45% तक आईटी शेयर्स होंगे, आईटी टेक्नोलॉजी से शेयर होंगे और लगभग 30% के आसपास दोस्तों कुछ मोनोपोली स्टॉक्स होंगे जिसमें जिनका मोनोपोली बिजनेस होगा और एक ऐसा स्टॉक होगा दोस्तों जिस पर हम रिस्क लेंगे जो कि स्मॉल कैप से आएगा, लेकिन उसमें भी दोस्तों हमें पॉसिबिलिटीज़ काफ़ी ज़्यादा देखने मिलेगी। सो ओवरऑल अगर आप देखेंगे दोस्तों तो आईटी सेक्टर पर हमारा ज़्यादा ध्यान था और यही कुछ इस हिसाब से हमने अपना portfolio बिल्ड किया है। अब ये आप पे डिपेंड करता है कि आपको क्या करना है, आपको अपनी कैसे रिसर्च करनी है और क्या आपको इन शेयर्स के बारे में जानना है। इन शेयर्स के बारे में लगभग लगभग दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको अभी तक कुछ भी नहीं बताया है। इन शेयर्स के बारे में अगर आप इनका क्वार्टरली रिजल्ट्स देखेंगे, क्वार्टरली रिजल्ट्स दोस्तों इन शेयर्स में सभी में आपको अच्छे देखने मिलेंगे, ये भी मैं आपको बता के देता हूँ। लेकिन आपको करना क्या है, आपको आपको यहाँ पे इन्हें एनालाइज करना है, इनके क्वार्टरली रिजल्ट्स देखने हैं, फाइनेंशियल दोस्तों बैकग्राउंड देखना है, क्या कंपनी बिजनेस करती है, प्रमोटर होल्डिंग क्या है, बुक वैल्यू क्या है, करंट प्राइस तो दोस्तों आप देख ही रहे हैं। सो इन बाकी सब रिसर्च के बाद ही आप इसमें इन्वेस्ट करें।
और अगर आप दोस्तों इन्वेस्ट करते हैं तो लगभग पच्चीस हज़ार से छब्बीस हज़ार के आसपास आप इन्वेस्ट करेंगे। और यहाँ पर ख़ास बात दोस्तों, अभी आने वाले टाइम में मे बी ये शेयर्स में हमें थोड़ी बहुत गिरावट भी देखने मिल सकती है, क्योंकि बजट सेक्शन दोस्तों हम डायरेक्टली किसी के लिए भी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं, अच्छा आएगा बुरा आएगा क्या आएगा। तो इस पर भी आप ध्यान दीजिएगा। शेयर मार्केट में फ्लक्चुएशंस होते रहती हैं। So as a long term vision बना के रखिएगा। एक साल से डेढ़ साल दोस्तों आपको इसमें इन्वेस्टेड रहना है, उसके बाद ही आपका जो portfolio है उसमें आपको रिटर्न्स दिखेंगे, एक तय हिसाब से रिटर्न दिखेंगे। यही दोस्तों एंड में हमारी आपसे विनती रहेगी। अगर ओवरऑल वीडियो दोस्तों आपको अच्छा लगा हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और यहाँ पे दोस्तों मैं आपसे भी सजेशन चाहूँगा कि आपके पास अगर पच्चीस हज़ार रुपये होते हैं तो आप कौन-कौन से शेयर में इन्वेस्ट करने की कोशिश करते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर लिखकर बताइए। और इस वीडियो को दोस्तों लाइक ज़रूर कीजिएगा। हमें आशा है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। साथ ही साथ दोस्तों जाते जाते एक और बात, वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा अगर आपको अच्छा लगेगा, आपके फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए ताकि दोस्तों वो भी शेयर मार्केट में इन्वेस्ट कर सकें और काफ़ी अच्छी तरीके से कर सकें। तो इसी के साथ ये वीडियो हम समाप्त करेंगे। आपका ये वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद।